Hello everyone, this is Rasmi Pataak from Online Best 3. Iqon के बारे में मैं क्या ही बोलू, मतलब यहाँ पर जितनी सारी भी faculty है, जो भी जितने भी टीचर हैं, उबेन सर, रोहित सर, मोहित सर, अलपना मैं, आरूसी मैं, अजै सर, हिवानसु सर, आकास सर, सब के सब इतना अच्छा पढ़ाते हैं, इतना अच्छा पढ़ाते हैं, कि मतलब छोटी से छोटी चीज़ें, मतलब सारी concept clear हो जाते हैं, हमें, हमें class में कभी भी यह repeat करने के जरूरत नहीं होती, कि सर, आप यह बता तो, यह समझ में नहीं आया, वो पहले सही, खुद यह चीज़ अच्छे और कर लेते हैं, चाहिए उन्हें एक बार, दो बार, चार बार, पांच बार, तस बार, रिपीट करना परे, तो वो रिपीट करके उस चीज़ों को पहले ही clear कर देते हैं, जो भी concept होता है, मुहित सर के बारे में, अगर मैं बोलो, तो मुहित सर ने तो जैसे ठानी रखी है, कि मतलब वो पूरी के पूरी OBG class में गोल के बच्छों को पिला देंगे, उसके बार, अल्पना में हम इतने basic तरीके से चीज़ों को बताती है, वो F1 हमें बढ़ाती है, उसके साथ साथ बढ़ाने के साथ साथ ये भी ensure करती है, कि बच्चों को वो practical exposure भी, घर बैठे, classroom में, classroom से ही जितना practical exposure दे पाए, चाहिए वो image के through, चाहिए वो छोटी-छोटी चीज़ को बता कि जो हम ध्यान रख सकते हैं, practical procedure करते टाइम, जैसे उन्होंने हमें class में बताया कि BP कैसे measure करते हैं, similarly, उपेइंसर, उपेइंसर इतना patience खुली हमें पढ़ाते हैं, इतने अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं, कि mental health में तो मतलब हर एक चीज़ समझाती है, जो आपको आज तक कभी समझ नहीं आई ना, I'm sure वो आपको icon join करने के बाद तो जरूर समझ में आईगी, एक चोटे से चोटे concept को इतने अच्छे तरीके से, इतने बारीक तरीके से समझाते हैं, छोटा सा चोटा example देते हैं, कि मतलब वो चीज़ हमारे दिमाग में अच्छे से घोस्ट जाए, किसी ना, किसी तरीके से, हेमान सुसर पीडिया पढ़ाते हैं, वो पीडिया की पूरे क्लास की रिविजन, डेली, लगभग डेली वो करवाते हैं, क्लास में question answer, rapid fire round होता है हमारा क्लास के अंदर, तो, आकासर, आकासर हमें respiratory पढ़ा रहे हैं, वो भी बहुत ही अच्छा पढ़ा रहे हैं, हाँ, community, community, मतलब मैंने कभी सोचा नहीं था कि community को मैं पसंद करूंगी, या community भी इतनी interesting हो सकती है, बढ़ आरू से मैं जिस तरीके से पढ़ाती हैं, वो बहुत ही interesting तरीके से पढ़ाती है, community पढ़ने में भी बहुत ही जादा मज़ा आ रहा है, तो मतलब मैं यही बोलना चाहती हूँ कि Econ, Econ की जो teamwork है, Econ की जो faculty है, वो जो teamwork दे रहे हैं, वो जो हमें education प्रोवाइट कर रहे हैं, वो जो हमें knowledge दे रहे हैं, कि बच्चों का concept clear हो रहा है, चाहिए आपने वो चीज़े कभी नहीं पढ़ी हो, वट अगर आपने इन से पढ़ ली तो आपके समझ में definitely वो चीज़ आएगी, और ये, these faculty are not only faculty, ये strong pillars है Econ के, जिनोंने बहुत ही अच्छे तरीके से हर चीज़ को manage किया, मैंने कभी सोचा नहीं था कि online exposure ऐसा हो सकता है, और मैं online coaching के बिल्कुली against थी, बट Econ join करने के बाद online teaching को लेके भी मेरा नजरिया जेंज हुआ है, और कहीं न कहीं पढ़ाई को लेके भी, पहले I was an average student, मैं एक दू घंटे पढ़ती थी, अब मुझे जैसे जैसे class proceed हो रही है, मुझे पढ़ाई का importance समझ आ रहा है, और मेरे दिमाग में आ रहा है यह चीज कि नहीं, अगर यह चीज सर बता रहे हैं, तो यह चीज करनी है, और कुछ जरूरी भी है कहीं ना कहीं, तो पढ़ाई को लेके एक नजरिया change हो गया, मेरा IKON को जोइन करने के बाद, I must say कि IKON को जोइन करना is one of the best decision of my life till now, hope so, आगे भी सब कुछ ऐसा ही चलता रहे, and thank you, thank you so much, thank you so much all the faculty for your efforts, for your time and for everything, and yes, एक चीज बोलना रह गया था, IKON में आपको सिर्फ पढ़ाई नहीं मिलेगी, कभी-कभी क्या होता है, कि हम पढ़ाई तो हमारी चल रही होती है, बट किसी ना किसी रीजन से हम dull feel करते हैं, demotivate feel करते हैं, तो सारी टीशर को ये पता है, कि वो कौन सा stage होगा, जहां पर बच्चा demotivate हो जाएगा, तो वो time-to-time booster dose, motivation का booster dose, वो आपको provide करते रहेंगे, जो बहुत ही ज़्यादा helpful होता है, जब आप dull feel करते हो, जब आप demotivated feel करते हो, तो आप अपने path पर बने रहो, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो वो booster dose भी additionally आपको पढ़ाई के साथ साथ provide होगी, thank you sir, thank you so much for your motivation, thank you so much for your efforts.